Sir, heavy fluctuation. What does the graph say?
Hello friends, welcome once again to Nifty and Bank Nifty analysis from trading fab dot in. सबसे पहले आज के एनालिसिस का एक क्विकली रिव्यू करते हैं। आज के प्लान के अकॉर्डिंग हमारा breakout लेवल बन रहा था चौदह हज़ार चार सौ तिरासी और ब्रेकडाउन लेवल बन रहा था चौदह हज़ार तीन सौ चौवन। आज का वीडियो अगर आपको देखना है तो ऊपर या आई बटन में आपको उसकी लिंक मिल जाएगी। तो जैसे ही nifty index OPEN हुआ, ये फाइव मिनट का nifty इंडेक्स का चार्ट हम देख रहे हैं। एग्जैक्ट breakout लेवल के पास इसने रेजिस्टेंस फेस किया और जैसे ही टूवर्ड साउथ की तरफ आया तो ब्रेकडाउन लेवल ब्रेक होने के बाद फर्स्ट टारगेट चौदह हज़ार तीन सौ बत्तीस और सेकंड टारगेट चौदह हज़ार तीन सौ नौ, ये दोनों भी यहाँ पर अचीव हुए। ऊपर जाने की कोशिश की लेकिन जब मूविंग एवरेज जैसे है पचास और बीस, यहाँ पर ये रेजिस्टेंस फेस कर रहा था और जैसे ही टूवर्ड साउथ की तरफ फिर से आया तो फर्स्ट टारगेट और सेकेंड टारगेट फिर से दोबारा अचीव हुए। तो आज के प्लान के अकॉर्डिंग अगर ट्रेड करते तो अराउंड पच्चीस पॉइंट्स का ट्रेड करने का मौका था और टेन लॉट के हिसाब से अगर ट्रेड करते तो अराउंड अठारह हज़ार सात सौ पचास का यहाँ पर प्रॉफिट बन सकता था। तो ये था आज का एनालिसिस का एक क्विकली रिव्यू। अभी नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन यानी सत्ताईस को क्या इंट्राडे लेवल्स हो सकते हैं उसको आइडेंटिफाई करेंगे। सबसे पहले बैंक nifty को देख लेते हैं। ये बैंक nifty का साठ मिनट का चार्ट है। तो पहले डेली चार्ट को देख लेते हैं। डेली चार्ट पे जैसे कि हमने आज यहाँ पर ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया था, अगर आपने आज का वीडियो देखा होगा तो ये जो ट्रेंड लाइन है ये लॉन्ग टर्म ट्रेंड लाइन है और ये जो ट्रेंड लाइन बन रहा है ये यहाँ पर शॉर्ट टर्म ट्रेंड लाइन बन रहा है। तो आप देख सकते हैं शॉर्ट टर्म ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन मिल गया, लेकिन आज एग्जैक्ट इसने फिर से ये जो लॉन्ग टर्म ट्रेंड लाइन है यहाँ पर इसने सपोर्ट टेस्ट किया है। बैंक nifty OPEN हुआ और जैसे ही टूवर्ड्स नॉर्थ की तरफ बढ़ा तो ये ट्वेंटी एम जो कि सपोर्ट का काम करता है वो अभी रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। यहाँ पर हर्डल है ट्वेंटी एम ए का first thirty one thousand six fifty के पास। तो जैसे ही इसके ऊपर सस्टेन करेगा तो ही यहाँ से अपसाइड मूव आने की यहाँ पर गुंजाइश होगी। अदरवाइज अगर ये ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता है, इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता है यानी आज के लो के नीचे चला जाता है तो हमें नेक्स्ट सपोर्ट यहाँ पर thirty thousand two eighty तक बैंक nifty आते हुए दिखाई दे सकता है। तो ये ट्रेंड लाइन का आपका सिनेरियो है डेली चार्ट का। चलते सिक्सटी मिनट की चार्ट में इंट्राडे लेवल्स देखते क्या हो सकती है। अगर बैंक nifty को सिक्सटी मिनट के चार्ट में देखें तो आज का जहां पर ब्रेकडाउन लेवल बन रहा था काफ़ी एक्यूरेट साबित हुआ ये ब्रेकडाउन लेवल। यहाँ पर ही पास्ट में कुछ दिनों पहले यहाँ पर इसने सपोर्ट अच्छा खासा सपोर्ट टेस्ट करके एक साइडवेज पैटर्न का लोअर बैंड यहाँ पर क्रिएट हुआ था और यहाँ से बाउंस बैक दिखाया था। तो यहाँ पर इस लेवल के आसपास काफ़ी अच्छा सपोर्ट है। तो आज का लो अगर ब्रेक करता है वेनसडे को यानी थर्टी वन थाउजेंड सेवन के नीचे बैंक nifty इंडेक्स सस्टेन करता है तो ही इंट्राडे के लिए यहाँ पर शॉर्ट पोजीशन बना सकते हैं और तभी फर्स्ट टारगेट हो सकता है thirty thousand nine thirty nine का फर्स्ट टारगेट हो सकता है और सेकेंड टारगेट हो सकता है thirty thousand eight seventy one का हमारा सेकेंड टारगेट हो सकता है। और अगर ऊपर की तरफ बढ़ता है तो आज का जो हाईएस्ट क्लोजिंग का लेवल है उसी के पास ये ट्वेंटी ई एम ए भी आ रहा है, तो almost thirty one thousand five sixty six के ऊपर अगर सस्टेन करता है बैंक nifty तो ही इंट्राडे के लिए यहाँ पर बाय पोजीशन बना सकते हैं और तभी फर्स्ट टारगेट यहाँ पर हो सकता है around thirty one thousand six forty four, ये फर्स्ट टारगेट हो सकता है और सेकेंड टारगेट होगा thirty one thousand six ninety eight, ये सेकेंड टारगेट होगा। तो ये बैंक nifty के इंट्राडे लेवल्स nifty के लिए क्या हो सकते हैं ये देखते हैं। चलते हैं डेली चार्ट पर। डेली चार्ट पर जैसे कि हमने बैंक nifty में ट्रेंड लाइन ट्रेंड लाइन को ड्रॉ किया था, तो वैसे ही ट्रेंड लाइन अगर यहाँ ड्रॉ करें तो आप देख सकते हैं एग्जैक्ट ट्रेंड लाइन के पास इसने सपोर्ट टेस्ट किया है। ट्वेंटी ई एम ए का ये पिंक लाइन भी ऑलमोस्ट उसी लेवल के पास आ रहा है। तो जैसे ही इस लेवल को अगर ब्रेक करेगा तो nifty में और भी गिरावट यहाँ से बढ़ते हुए दिखाई दे सकती है। ये तीन रेड कैंडल्स जो बनी है ये three black crows candlestick pattern जैसे दिखाई दे रहे हैं, तो हो सकता है यहाँ से एक छोटा सा रिकवरी हमें देखने को मिले। अदरवाइज अगर ये ट्वेंटी ई एम ए को और ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता है तो nifty में यहाँ से और करेक्शन गहराता हुआ नजर आ सकता है। तो ये डेली चार्ट का सिनेरियो है। और जैसे कि हमने यहाँ पर fibonacci रिट्रेसमेंट को अगर हम ड्रॉ करें इस लास्ट स्विंग लो और इस हाई को पकड़ के, तो ट्वेंटी ई एम ए के ब्रेक होने के बाद नेक्स्ट सपोर्ट आ रहा है fourteen thousand one one nine के आसपास। तो fourteen thousand one one nine एक नेक्स्ट सपोर्ट होगा, उसके बाद होगा thirteen thousand nine thirty one. Twenty E M A को सपोर्ट लेके बाउंस बैक दिखाना चाहिए, लेकिन जैसे कि जियोपॉलिटिकल टेंशन चल रहा है, आज भी न्यूज़ आई थी कि इंडिया चाइना बॉर्डर पे फिर से एक बार टेंशन दिखाई दिए, क्रिएट हो चुका है। तो अगर यहाँ से कुछ ये सब्जेक्ट और यहाँ से गहराता है तो nifty में थोड़ा प्रेशर और बढ़ते हुए दिखाई दे सकता है। तो ये डेली चार्ट का सिनेरियो है। चलते सिक्सटी मिनट के चार्ट में इंट्राडे लेवल्स को आइडेंटिफाई करेंगे वेनसडे के लिए क्या होंगे, यानी सत्ताईस जनवरी के लिए। अभी आप देख सकते हैं ये जो ब्रेक डाउन लेवल है इसको ब्रेक करने के बाद nifty इंडेक्स और भी टुवर्ड्स साउथ की तरफ आया था। तो अभी पास्ट में अगर तीन चार दिन पहले देखें तो यहाँ से इसने ज़बरदस्त सपोर्ट टेस्ट करके एक बाउंस बैक दिखाया था, पिवट बार रिवर्सल पैटर्न बना था डेली चार्ट में, हमने आइडेंटिफाई किया था वो भी। तो अभी यहाँ पर जो सपोर्ट लिया है पास्ट में, अभी हो सकता है वो आगे जाके रेजिस्टेंस का काम करे। तो अगर nifty इंडेक्स ये जो लेवल है यानी अराउंड ये लेवल के आसपास फोर्टीन थाउजेंड टू सेवेंटी के इसके ऊपर अगर सस्टेन करता है तो ही इंट्राडे के लिए हम यहाँ पर बाय पोजीशन बना सकते हैं और तभी हमारा फर्स्ट टारगेट होगा around fourteen thousand two ninety, ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा और सेकंड टारगेट होगा around fourteen thousand three one one, ये हमारा सेकंड टारगेट होगा। और nifty इंडेक्स अगर टुवर्ड साउथ की तरफ चला जाता है तो यहाँ पर एक पास्ट में देखिए गैप क्रिएट हुआ है, वो हो सकता है फिल हो, तो इस गैप का जो इनिशियल पॉइंट है यानी fourteen thousand two one five के नीचे अगर चला जाता है तो ही इंट्राडे के लिए हम यहाँ पर शॉर्ट पोजीशन बना सकते हैं और तभी हमारा फर्स्ट टारगेट होगा around fourteen thousand one ninety seven, ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा और सेकेंड टारगेट होगा fourteen thousand one seventy five, ये हमारा सेकेंड टारगेट होगा। तो ये है आज के लिए nifty वेनसडे के लिए nifty के इंट्राडे टारगेट लेवल्स। अगर आपको ये वीडियो एनालिसिस अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। So thank you very much and happy trading.